अस्सलाम वालेकुम। तो आज इस deep learning की सीरीज़ में हम देखने जा रहे हैं कि data augmentation है क्या और data augmentation की टेक्निक्स क्या हैं और data augmentation की ज़रूरत क्या है, हम data augmentation करते ही क्यों हैं। तो विदाउट अ फर्दर do हम स्टार्ट करते हैं data augmentation. अब data augmentation का मतलब क्या है? डेटा तो हमारा इनपुट डेटा, ऑगमेंटेशन का मतलब साइज़ को इंक्रीज करना, जो हमारे पास बिल्ट इन साइज़ है उससे ज़्यादा साइज़ देना, उसकी टेक्निक्स क्या क्या है वो आज हम इस लेक्चर में देखने वाले हैं। तो विदाउट अ फर्दर do हम स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम टेबल ऑफ कंटेंट्स को देखें तो आज हम देखने जा रहे हैं कि data augmentation होती क्या है, टाइप्स क्या होते हैं data augmentation के, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है और इसकी लिमिटेशन क्या है विद रिस्पेक्ट टू इमेजेस। क्योंकि हम deep learning पे काम कर रहे हैं तो हम विद रिस्पेक्ट टू इमेजेस देखेंगे। तो data augmentation की सिंपली जो डेफिनेशन भी है वो उसके वर्ड से ही निकाली गई है। आप अगर ऑगमेंटेशन का मतलब देखोगे तो ऑगमेंटेशन का मतलब यह है कि साइज़ को बढ़ाना। अब किसकी साइज़ को बढ़ाना, वो उसके पहले ही प्रीफिक्स में लिखा हुआ है डेटा। डेटा की साइज़ को बढ़ाना, ये होती है हमारे पास data augmentation की टेक्निक। फॉर इंस्टेंस हमारे पास ये एक इमेज है कैट की। हम क्या करते हैं, इसी इमेज को पकड़कर थोड़ा बहुत रोटेट कर देते हैं और उसको जूम इन जूम आउट कर देते हैं और डिफरेंट इमेजेस बना लेते हैं उससे। तो हर इमेज एक अलग फीचर हमें बता रही होगी और उसके थ्रू हमारा मॉडल और भी ज़्यादा लर्न कर पाएगा। अगर हम बच्चा का एग्जाम्पल ले लेते हैं, किसी भी बच्चे का, तो जब वो अपने लर्निंग स्टेजेस में होता है तो हम उसे बताते हैं कि फॉर एन इंस्टेंस वो जो गाड़ी जा रही है वो ट्रक है, तो वो हर गाड़ी को ट्रक ही बोलता है जब तक उसे पता नहीं चल जाता कि गाड़ी, ट्रक, बस, इन सब चीज़ों में फ़र्क होता है। जब उसे वो फ़र्क पता चल जाता है, जब वो लर्न कर लेता है, तो उसके लिए कोई भी चीज़ कोई मसला ही नहीं है। तो यहाँ पर भी डेटा को लर्न करवाने के लिए उसे मल्टीपल टाइम बताना पड़ता है। जैसे हम अपने किड्स को बताते हैं वैसे ही मशीन को बताना पड़ता है। और एक बार उसने लर्न कर लिया और मॉडल उसका बेस्ट बैठ गया तो फिर हम उसे कॉम्पीट ही नहीं कर सकते। अगर फिर हम यहाँ पे इसके टाइप्स देखें तो एक हमारे पास होता है सिंथेटिक डेटा और एक होता है ऑगमेंटेड डेटा। सिंथेटिक डेटा जो हमारे पास होता है वो आर्टिफिशियली क्रिएटेड होता है और उसमें most of the time GANs use होते हैं, जनरेटिव एडवर्सरियल नेटवर्क्स। उसके बाद अगर हम ऑगमेंटेड डेटा की बात करें तो ऑगमेंटेड डेटा ड्राइव्ड होता है ओरिजिनल डेटा में से ही। फॉर एन इंस्टेंस हमारे पास ये इमेजेस हैं, इन पर हमने डिफरेंट फ्रेम्स लगा दिए।
तो ये हो गई हमारी ऑगमेंटेड डेटा या ऑगमेंटेड इमेजेस। उसमें बस ट्रांसफॉर्मेशन होनी चाहिए। हम चलते हैं आगे। अब टाइप्स ऑफ data augmentation कौन कौन सी होती है? एक होती है पोजीशन। हम जो पोजीशन को चेंज करते हैं कि हमने उसको रोटेट कर दिया या उसको जूम आउट कर दिया, जूम इन कर दिया, फ्रेम में डाल दिया, ये हमारे पास आ जाती है पोजीशन। सेकंड हमारे पास होती है कलर ऑगमेंटेशन। हम कलर में चेंजेस करें, ब्राइट कर दें, सेचुरेशन बढ़ा दें, ह्यू बढ़ा दें, ये चीज़ें आपको पता होंगी। उसके बाद अगर हम बात करें फाइनल वे GAN, तो वो most of the time use नहीं होता क्योंकि वो डिफ़िकल्ट होता है। अपनी तरफ से इमेजेस बनाना डिफ़िकल्ट होता है as compare to derived images बनाना, तो इसीलिए प्रेफर ऊपर वाले दो वेज ही किए जाते हैं। हम अब इसके इम्पोर्टेंस की बात करते हैं कि इसकी इम्पोर्टेंस है क्या। अगर हम इसकी इम्पोर्टेंस की बात करें तो इससे हमें डेटा कलेक्शन जो हम करते हैं उसकी कॉस्ट हमसे हमारी बच जाती है। उसके अलावा हमारी जो एक्यूरेसी है वो भी बढ़ जाती है। ये दो चीज़ें मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इसमें हमारी मैटर करती हैं। अगर फिर हम इसकी लिमिटेशंस की तरफ बढ़ें तो इसकी लिमिटेशंस ये हैं कि क्वालिटी को हम हैंडल नहीं कर सकते, सिंथेटिकनेस उसको भी हम हैंडल नहीं कर सकते, वेरिफिकेशन उससे हम नहीं कर सकते। जो भी हमारे पास ड्राइव्ड इमेजेस हैं या ऑगमेंटेड इमेजेस हैं उसके थ्रू हम वेरिफिकेशन नहीं कर सकते। और उसके अलावा अगर ओरिजिनल पिक्चर में कोई बायसनेस है तो वो भी इसमें इंक्लूड हो जाएगी। उसके बाद ऑप्टिमल ऑगमेंटेशन का भी इश्यू इसमें आता है मोस्ट ऑफ the time. तो इसमें ये 5 लिमिटेशंस हैं। अगर इन 5 लिमिटेशंस को हम हैंडल कर लेते हैं, हमारे पास हाई क्वालिटी की पिक्चर है, उसके थ्रू हम वेरिफिकेशन भी कर लेते हैं, ठीक है, उसको ऑगमेंट वगैरह करके, उसके बाद उसमें ओरिजिनल बायस है ही नहीं, ठीक है, सिंथेटिकनेस भी नहीं है, ऑप्टिमल ऑगमेंटेशन भी नहीं है, तो इन लिमिटेशंस को हम टैकल आउट कर सकते हैं अगर हमारे पास अच्छी क्वालिटी की पिक्चर्स हों और उसमें कोई बायसनेस ना हो। तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही। हम इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।